इस तो बात करेंगे आने वाले कुछ स्टॉक्स की ठीक है पूरी वाच लिस्ट जो है इस हफते के लिए क्यों है क्या है और आप देख रहे हो थोड़ा सा बाउंस आए मार्केट में से अब यह सस्थेन करता है कि नहीं करता वो हमारे को हमारे ट्रेड्स बता देंगे बट उ बीचे लिंक है जॉइन कर लो 29,000 लोग हैं अब यह लिस्ट एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा ग्यारा स्टॉक्स ऐसा नहीं है कि खुलते ही बाय कर लेना है या फिर सेल कर देना है आपको मैं अपना अलेसिस बता रहा हूं आपकी मर्जी है आप उसको खरीदना चाहो या नहीं खरीदना चाहो ठीक है तो अपने खुद के अनलेसिस खुद के ट्रेड्स पर ट्रस्ट करो और उन पर ट्रेड ले तब यह आपका कॉन्फिदेंस बढ़ेगा और तब यह आप खुद उसको ट्रेड कर पाऊ यह स्तॉक अभी बिल्कुल भी रेड 20 को वापस अब यहां पर दो टाइट डेज देता है और फिर थर्ड देगा तो मेरे लिए एक अच्छी एंट्री बन सकते हैं वहना तब तक के लिए लेट्स स्केप इट अब आते हैं सुयोग अगर आप देखो न तो अपने खुलने के थोड़े दिन बात का जो है उसके आसपस कंसॉल्डेट कर रहा है ठीक है तो यहां से हमारे को एक अच्छा 10-20 परसंट का जो पॉप आता ना मूब वो मिल सकता है लेकिन उसके लिए आइडिली मैं चाहूं नहीं से कहीं तक दिखकत नहीं है इसके वारते हैं एरोफ्लेक्स पे एरोफ्लेक्स का चार्ट देखो अगरा अराम से देखो हम डे हाई के ना डे हाई वो जो इसका और टाइम हाई है उसके ऊपर ट्रेड कर रहे है एक बार गए थे हम बड़ वो शेक आउट देकर बाहर फिर से गहीं है और फिर से हम सस्टेन भी कर रहे है तो यह भी एक बहुत अच्छा साइन ठीक है यह तक है तो यह भी एक प्राइरिटी है जो प्राइरिटी है वो ग्रीन में रहती है नेक्स्ट टॉक है केल्टन एक बड़ा आप मूफ तन्सॉलिडेशन टू साइडवेस और एक चीज़ नोटिस करो क्या इस साइडवेस के अंदर आपको वॉलिम दिख रही है नहीं सेलिंग के टाइम को वॉलिम ही नहीं आ रही है और जब बाइंग आ रही है तो यह की सिगनल होता है कि स्टाॉक स्ट्रॉंग है बाइंग के टाईम पैसा गुचता और सेलिंग कंपेर करके देख लेना आपको यह स्ट्रॉंग देखेंगे निफ्टी के निफ्टी फाइब कंपारिजन में इसका यह मतलब है कि यह स्टॉक इस्ट्रॉंगर दन दी रेस्ट अफ दमार्केट मैस्टॉक बहुत बढ़िया सेटप इसकी एंट्री तो इसी दिन बनती थी लेकिन कोई नहीं अभी देखते हैं इसको कैसे ट्रेड करना है दो दिन टाइट मिल जाए इसके अंदर भी तो मजा आ जाएगा यहां और यहां और फिर पाउप बहुत बढ़िया ट्रेड बन सेलिंग में कहीं पे वाल्यूम नहीं है तो अगर इसमें स्लाइट खुलते हैं हम और पॉप करते हैं तो मजा आएगा SBIN अगर आप देखोगे न तो मैं ये तो नहीं कहूँगा कि एक अच्छा छोटा सा इंट्रेट रेट ज़रूर बन सकता है सेलिंग आ रही थी ठीक consistent बड़े बड़ी sell-off देख रहेगा लेकिन सब कुछ छोड़कर stock buying की तरफ नकल रहा है अब पूरे का पूरे बैंकिंग सेक्टर जो है उसमें पूरी की पूरी strength है तो अगर support मिलेगा बैंकिंग सेक्टर की तरफ से SBIN भी चल सकता है green play मेरको अच्छा लागा है stock but earnings pass में है तो मैं थोड़ा सा avoid करूँगा list में जरूर है एक नजर में रख सकते है but let's see यह आ गया हम प्राज industries पे और यह भी मेरको अच्छा लगर है stock लेकिन थोड़ी सी tightness और प्रेफर करें weekly chart देखके मुझे ऐसा लगर है कि मैं थोड़ी सी tightness और प्रेफर करूँगा plus earnings pass में है तो skipping मैं delete कर देता हूँ थोड़ा ignore ही करेंगे SRM another top priority beautiful setup beautiful आप एक heavy volume देख रहे हो पीछे IVS के अंदर उसके बाद एक बहुत अच्छा भारा base बन रहा है तो यहां से अगर volume मिलती है ने एक दिन और अच्छी entry मिलती है मंडे को तो बहुत अच्छी यह brain be solution first cry अब इसके नदर आप कहे रहे होगे यह तो अपना IPO का high total के fail हो रहा है तो यह fail ना एक part है होना जरूरी है यहां पर काफी ऐसा लगते हैं अब अगर यहां पर मार को gap up मिलती है तो अब यह फिर से निकल सकता है move के लिए तो यह भी मेरी की list में priority में ही है तो कई सारे setup है लेकिन इसका मतलब यह नहीं सारे ले ले लेंगे हम एक या दो लेके देखेंगे अगर वह अच्छे move करेंगे तो अब ही लेंटर मोर नहीं करेंगे तो विल टेक अनदर ब्रेंग ठीक है तो दाट इस दे प्लान रिखते हैं क्या होता है फिर मैं आपको अपडेट करता हूँ जो भी होगा पाकी list टेलेग्राम पर अपडेट होती रहेगी एवरीडे करेंगे झाल